तो है हकी साब आपका बहुत दन्यवाद आपको हाकीम साब हर एकционा में हर एक है क्व्यकति चुस्त तंद्रुस्त रहना चाहता है वो चाहता है कि उसे कोई बिमारी ना हो लेकिन क्या करें बिमारी तो दस्तक दे की जाती है चाहे वह छोटी हो या बड़ी हो लेकिन हम बेमारी को नजरन्दाज जरूर करते हैं हलकी सी कोई परिशानी होती है सोचते हैं कि ठीक हो जाएगी ये ले लेते हैं मैडिसिन या वो ले लेते हैं तो एक उम्र के बाद समझ में आता है कि आप आपको एक सही उपचार अपनाना चाहिए हमने बड़े बुजर्गों से सुना है कि जो हम बच्पन में खाते पीते हैं उसका असर हमें आगे जाके दिखता है जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती है तो इस बात में कितनी सच्चाई है क्या ऐसा है कि हम अगर पहले से ही कि अपने खान पान पर ध्यान रखें तो धीरे धीरे करके जब हमारी उम्र बढ़ती है तो वो हमें कहीं न कहीं सेहत मन बनाती है देखिए यह हमारी जो ग्रोथ की उम्र है वो तकरीबन 20-22 साल तक हमारी ग्रोथ होती रहती है और वाकिए इसमें जो खाते हैं वो जिसम को लगता है वो गाउमों में कहते हैं कि पानी भी पियो तो दूद बनके लगता है इस उमर में और फिर आती है वो उमर जहाँ हमारी नशन उमा यानि ग्रोथ खतम हो जाती है अब फिर वो जवानी की उमर आ गई आदमी बालिक हो गया है तो पिर ये जो कुछ खाया पिया है ये हमारे जिसम ने कबूल किया और एक सेहत मन इनसान को पैदा कर दिया है अब यहां से जो उमर है वो चालिस साल तक पैटिस साल तक सहत वाली रहती है और काने पीने का असर हमारे पूरे जिसम पपड़ता है दिमाग पपड़ता है आद पैर पपड़ता है अब ये उमर जो आ गई 35-40 साल की यहां फिर ये बीमारियों की उमर हा भी है अब यहां से जिसने एहतियाद कर ली तो वो स्वास्ति जिन्दगी गुजार सकता है तो इस जीवन में जो चालिस साल के बाद का जीवन है इसमें हर बीमारी आपको दर्वाजे पर दस्तक देगी आप उसका क्या जवाब देते हैं उस बीमारी का देखिए ब्लड प्रेशर की अमर यही है चालिस में तालिस के बाद थाईराइट की अमर भी यहीं से शिरू हो जाती है अकसर यह से पहले भी हो जाता है डाइबटीज की अमर भी यही है चालिस में तालिस किसी को पचास में जोडों का दर्द कमर दर्द इस सारी अमर यही है पिर प्रेट पेशर दिल का मर्ज ये सब शुरू हो जाएगा और मेरा अब तजर्बा ऐसा कहता है कि हर शख्स को इन चार पांच बीमारियों में से एक बीमारी जरूर आती है चाहे कोई वो डॉक्टर ही क्यों ना हो अगर वो अपना ख्यार रख सकता है तो रखे और इन चार पांच बीमारियों की रोक्ताम के लिए उख करें कोशिश अपना खून पतला रखने की खून पतला होगा जिसम मोटा नहों यानि हेल्दी नहों जादा और उसमें महनत यानि मशक्कत हूब हो एकाद घंटा पैदल भी चले और फिर अब आप अपने आपको जवान ना समझे हर आदमी चाहता है कि वो अपने आपको जवान ही दिखाता रहे और जवान ही रहे को बढ़ापा आता है और हकीमों पर भी आता है कलोंजी का सिरका दो चमच रोज पी लिया करें एक चुटकी खाने का सोडा मिलाकर असली कलोंजी का सिरका और एक चमच धनिया खा लिया करें धनिया का पौडर यह इन पांच बीमारियों से रोक थाम है पाँच या शे ब्लड पेशर, कालिस्टॉल, हार्ट और फालिज और डायबटीज इन सारे रोगों की रोक थाम है ये निरोगी लें तो रोग से मुक्त रहें रोगी लें तो रोग कंट्रोल रह सकता है ये दुनिया की बड़ी दवा है असली कलोंजी का सिर्का इस्तिमाल किया करें तो दर्श को देखे निरोगी हैं या फिर रोगी हैं आप लोगों की लिए तमाम नुस्ख्य मौजूद हैं बस आप लोगों को हमारे साथ जुड़ना है इन नंबर्स पर कॉल करके जो आपके सामने आपकी टीवी स्क्रींस पर हैं आप कुछ कॉलर सम तो मैं 5-6 महिने से मैं गॉंचिया खा रही हूँ, अभी मेरा खतम हो गया है, लेकिन मेरे बीच में काफी छीच था, कमर में दर्द और टांग में जो आता था नहीं आता था, लेकिन अभी मैं देख रही हूँ, लास्ट महिना जब खतम हो गॉंचिया तब से मेरे थोड़ा मेरे दर्द डर रहता है, टांग में बी और पाउ में दर्द रहता है मैं क्या करूंछते तुमारा क्या के हैं, मैंने 5 महीने खाया है और 1 समय खाया एक महिना, उटल 6 महीने मैंने खा लिए है। ठीक, अच्छे देखी कभी कभी ये दर्द होगा आपको, जब भी आप वजन उठाएंगे, वेस्टन टालेट यूज नहीं करेंगे, तब आपको बार बार ये हो सकता है, अगर इतफाकन हो जाए तो दर्द की दवा ले लेना, और अगर ये मस्तकिल हो तो गौनसिया इलाज है इसका, और अधा-धा गिराह, इसकी खुराक है, एक बार ये दो मार ले सकते हैं, वेड़ जादा है तो बार बार आपको परिशाली होगी, तो वेड़ कम करने की भी आप दवा ले सकते हैं, और जिंदगी में कई बार ये आपको परिशान करेगा, आपका इसका जी आपका स्वागत है तो नेरा नड़की ता लड़का है वो अकड़ाता है अचक लागती है बोलता हुआशे साफ बोलता है पर अकड़ाती है और दूसरा स्वाल है जी मैंने आपके गोन मोरींगा और गोन श्यमंगा था मैं खा रही हूँ दे दो मनें हो जाएंगे जी पहली ताइल को लेकिन मेरा दर्द बहुत ज्यादा हो रहा है मैं बहुत दर्द पहन कर रही हूँ पर आपकी वातों प्रबश्वास से कि खाते रहूं और आम अलगेगा खाते रहूं पिर आपकी तीन चेख भाई ने पोन किय जाए था जहां से दवाई मंगाई ती तो ये पैसे जरूर में हुआ लोगी आप जे बाराम लाज़जा मकाति रही हूँ पता ना करें हो आम असके बात करो वह बेज रहा हूं मैं का ना भाई हो जेजी इनना अचा दर्द कहां पर ज्यादा हुआ है आपको पूल लाह मों से जीता घ़टी तमी जिस खैन से और शारे पैर स्फव गया है आत्र वी मैं माला करती हूँ परमातमा की माला करती हूँ इस उसमें चो वजन होता है जब भी स्फव हो जा है और ये सवाल है मेरा की मैं आपको बगवान बिमानती हूं तो मेरे इस परसनगा उस्थर दीजये मेरी संता का सुमायदान कीजये कौन जर्मा का पता हार, कौन दिश्मिंग की मार शंकर का दादा कौन है अब बगवान पते समान मानते हैं мен आपको तो मेरे परसनगा उस्थर दीजये मैं टी वी के आगा नहीं बैठी हूँ अब आप टीवी के आगे बैट जाएए आवाद बढ़ा लीजे और आप एक देवी के समान है और भगवान की बहुत पसंदीदा महिला है और जिसको भगवान ज्यादा पसंद करता उसे आजमाता भी ज्यादा है आपका दर्द बढ़ गया है दवा से ही बढ़ा है और बांसिया ही ले और उससे भी तेज़ जो वो लोग कह रहे हैं कैपसूल वो भी ले सकते हैं बस दो तीन बातों को खया लगए हैं वेस्टन टौैलिट अगर इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं ऐसा कुर्सी वाला शोचा ले तो जरूर इस्तेमाल करें बहुत महनती है तो महनत कम क दर्द बढ़ के कम होता है और जिननों को दर्द बढ़ जाता है वो बहुत शिकायद करते हैं आप तो शिकायद भी नहीं कर रहे आहां बहुत ही सहिम वाली महिला हैं बस चार-पांच दिन दर्द की दवा के साथ आप यह दवा लेएं तो फायदा होना मुमकिन है छी साल क बच्चा है जो हख लाता है उस बच्चे को काली मिच पीश का रख लीजे उबारिक पाउडर और आधी चुटकी काली मेच का पाउडर और एक चमच हनी यानि शहद में मिला कर रोजाना एक बार सरूर खिला दिया करें बच्चे का ठीक होना उम्किन है अम्राना हमारे साथ जुड़ गई है स्वागत है आपका गाड़ जी बताएए तारी आपके आवाज श्लावालेकुम असलाम बहुत अलों बालेकुम सलाम इम्राना बताएए उद्म जैसी दश्का थोड़ा बहुत जाड़ का काम करते हैं न यह लगत जे होती है क्याने लग जाती है भी जुकाम हो जाता है कितनी उमर है इम्राना आपकी पच्टीस अच्छा बच्छा देखिए ये मरस जिसको होता है उसमें कुछते मुदाफियत यानि इम्मुनिटी की कमी होती है और अगर इसका इलाज पाच्छे महीने किया जाए तो फाइदा मुम्किन है बशर् खटी चीज़े और ठंडी चीज़ें भी छोड़ दें इलाज के दोरान तो इसका इलाज मैं बताता हूं आप लिख लीज़े अगर आपके पास कलम है और कौपी है तो आपके बड़ा काम आएगी देगे सपिस्तान एक दवा है जिसको असाद जबान में लिसोड़ा कहते ह यनि लिसोड़ा सो ग्राम और उनाब सो ग्राम और अलसी सो ग्राम सपिस्तान उनाब अलसी सो सो ग्राम खरीदें उनाब की गुटली निकाल कर फैकनी पड़ेगी और इसमें तीस ग्राम पीपलें जो हमारे किचन के गरम मसालों में पाई जाती हैं पीपला मूल भी कहते है हिंदी में पीप लें इसमें 30 ग्राम मिला के पाउडर बना लें अब ये एक चमच सुबह खाली पेट निहार मुझे से कहते हैं गरम पानी या गरम गरम चाय के साथ आप सुबह निहार मुझाएं और रात को सोते वक्त एक चमच इसका छोटा चाय का चमच भरके खाया करें आपको फाइदा होना मुम्किन है लेकिन 6-7 मेने लगाता लेनी होगी खटी चीजे बिलकुल तरक कर दें बिलकुल लाका है तो फाइदा मुम्किन है बिहार से हैं प्रवीन कुमार जी स्वागत है आपका हालो हालो जी सर सवाल कर लीजिए सब्सक्राइब बुरा सा प्रोब्लम है जो मैंने उपरतांट की प्रोब्लम है उसके लिए मैं इस बगाई के लिए उटी चाहिए समझे नहीं बिच्छा हम तो क्या कह रहे हैं आपकी आवाज बहुत आ रही है आपके आँसे मैं बोल रहा हूं से इस बहुत कम उमर में सांस की प्रोब्लम इसका मतलब है फेपड़े कमजोर है तो मैं देखिए एक निसका बता रहा हूं यह सीटिया आ रही हैं यह आपको परिशार ना करने लिखने वे निसका सही लिखे और यह एक निसका बहुत अच्छा है अगर आप लिख लें अच्छे से सपिस्तान उन्नाव अलसी तीन चीज़ें सो सो ग्राम खरीद लें और तीस ग्राम पीपलें जो हमारे किचन में गरम मसालों पाई जाती हैं इन सब को पाउडर बना लें उन्ना आपकी गुट्ली निकाल के पहले फैंक देने कभी उस समीत नापीश है और एक चमश सुबा एक चमश शाम गरम पानी से यह चाय से यूज़ किया करें आपको फाइदा मुम्किन है चैसात महीने लगातार इस्त एक यह स्वागत है आपका वाराषी वालो नंतार आपको खंडी का मुश्ना आने लगा हैं तो भी खंडी लगती है तो लोग कैते हैं तो आई जोपाई में खा लिगे यह च्याय में आजवाई दा खे पी लिगे तो इस्ते खंडी शाम हो जाती है यह होगी है खंड गरम मिजाज की है और ठंड को कम करती है काफी गरम होती है और काता है अजवाइन का सत्व तो इतना गरम होता है फिटक्री जैसा होता है अजवाइन का सत्व कहते है इतना गरम होता है कि अगर इसकिन पर लगा लो तो इसकिन जल जाती है फिटक्री जैसा दिखता है नमक जै और गुण के साथ खा सकते दो चुटकिय जो है बस काफी है और किसी को जादा ठंड लग रही हो तो इसे खाने से पहतरी हो सकती है